ओम शांति। आज 20 मई 2022 के साकार मधुर महावाक्य हैं। शुक्रिया दिवस पर हम दिल की गहराइयों से बाबा का शुक्रिया करते हैं, जिन्होंने हमारे जीवन को कौड़ी से हीरे जैसा बना दिया। आज बाबा हम सबका अटेंशन खिंचवा रहे हैं कि कौड़ी से हीरे जैसा बनना है तो अपने अवगुणों को निकालते जाओ, समय को सफल करो, एक मिनट भी वेस्ट नहीं करना। ऐसा पुरुषार्थ जो बाबा बच्चों से कराते हैं वो कौन सा है कि बुद्धियोग यहाँ वहाँ ना भटके, एक बाबा से बुद्धियोग लगा रहे। दिन रात सच्ची कमाई का शौक होना चाहिए। चलते फिरते उठते बैठते एक बाबा को याद करना है। बुद्धियोग यहाँ वहाँ भटकाने की बजाय बाबा में लगाना बहुत अच्छा है। ऐसे नहीं कि यहाँ सुन के तो बहुत अच्छा लगा, फिर जैसे थे वैसे के वैसे रहे। बाबा ने कहा यहाँ ध्यान देना है कि आपको अपने अवगुणों को स्वयं निकालना है, फिर से सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी बनना है। मनुष्य अपना पैसा वेस्ट करते हैं, आपको अपना पैसा मनुष्य को देवता बनाने की सेवा में लगाना है, अनेक आत्माओं के कल्याण में लगाना है। फिर बाबा ने याद कराया कि बाबा को बहुरूपी क्यों कहते हैं। ये जो बहुरूपी शब्द है कि एक समय में बाबा को बहुत सारे कार्य करने होते हैं। एक तरफ बाबा बच्चों के सामने मुरली सुनाते हैं, दूसरी तरफ भक्तों की आशाएं पूर्ण करते हैं। इसी को उन्होंने सर्वव्यापक समझ लिया। बाबा ने कहा मुझे एक समय में अनेक कार्य करने होते हैं, इसलिए मुझे बहुरूपी कहते हैं। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल, बाबा के शब्दों में। बाबा कहते मीठे बच्चे, अपने इस जीवन को कौड़ी से हीरे जैसा बनाना है। अपने इस जीवन को कौड़ी से हीरे जैसा बनाना है तो समय को सफल करो, अवगुणों को निकालो, खान पान सोने में अपने समय को बर्बाद मत करो। बहुत अधिक समय खाने पीने में लगाना, सोने में लगाना, वहाँ से अपने समय को बचाना है। अटेंशन से सुनेंगे, अपने इस जीवन को कौड़ी से हीरे जैसा बनाना है तो समय को सफल करो, अवगुणों को निकालो, खाने पीने सोने में समय बर्बाद मत करो। क्वेश्चन है, मनुष्यों ने किस एक शब्द से सबको भगवान का रूप समझ लिया?
कौन से शब्द से? बाबा कहते, इस समय मैं बहुरूपी हूँ। ऐसे नहीं कि यहाँ जब मुरली चलाता हूँ तो परम धाम खाली हो जाता है। मुझे तो इस समय बहुत काम करने पड़ते हैं, बहुत सर्विस चलती है, बच्चों को, भक्तों को साक्षात्कार कराना पड़ता है। इस समय मैं बहुरूपी हूँ। इस एक शब्द से मनुष्यों ने कहा ये सब भगवान के रूप हैं। दूसरा प्रश्न है, बाप की किस श्रीमत को पालन करने वाले बच्चे सपूत हैं? किन बच्चों को कहेंगे कि ये सपूत बच्चे हैं? बाबा कहते बच्चे कभी भी डिसर्विस ना करो, टाइम बहुत वैल्यूएबल है, इसे सोने में ना गवाओ। कम से कम आठ घंटा मेरे खातिर दो। ये श्रीमत पालन करने वाले सपूत हैं। जो ये श्रीमत पालन करते हैं, आठ घंटा बाबा को याद करते हैं, वो बाबा के सपूत बच्चे हैं। गीत है, तूने रात गवाई सोए के, दिवस गवायो खाए। ओम शांति। बच्चों को बाप समझा रहे हैं। बच्चे जानते हम सब बच्चे हैं बाप के। हमारे शरीर का बाप तो है ही शारीरिक, लेकिन आत्मा जो अशरीरी है उसका बाप भी अशरीरी है। बाबा ने समझाया, बेहद के बाप से बेहद सुख का वर्षा मिलता है। बेहद बाप से बेहद सुख का वर्षा मिलता है। अभी शुरू होता है जो त्रेता तक चलता है, अभी से शुरू होता है वो सुख का वर्षा संगम से, और त्रेता अंत तक चलता है। तुम अब पुरुषार्थ कर रहे हो भविष्य 21 जन्मों की प्रारब्ध के लिए। फिर बाद में हद का शुरू होता है, बेहद का पूरा हो जाता है। ये गुह्य बातें हैं। जानते हैं आधा कल्प हम हद के बाप से वर्षा लेते, बेहद बाप को याद करते आए। आत्मा के संबंध में सब ब्रदर्स हैं, वो है बाप। कहते भी हैं हम आत्माएं भाई भाई हैं। फिर जब मनुष्य सृष्टि की रचना रची जाती तो भाई बहन हो जाते हैं। ये नई रचना है ना। पीछे फिर परिवार बढ़ता है, काका चाचा मामा सब पीछे होते हैं। इस समय बाप रचना रच रहे हैं, बच्चे और बच्चियां हैं, दूसरा कोई संबंध नहीं। अब तुम जीते जी भाई बहन बन जाते हो, दूसरे कोई संबंध से ताल्लुक नहीं। अभी तुम्हें नया जन्म मिल गया है। जानते हो हम अभी ईश्वरीय संतान हैं, शिववंशी ब्रह्मा कुमार कुमारियां हैं। ब्रह्मा कुमार कुमारियों का और कोई संबंध नहीं। इस समय सारी दुनिया पतित है, इसको पावन बनाना पड़े। कहते बाबा हम आपके हैं। बाबा कहते बच्चे भविष्य के लिए पुरुषार्थ करके अपना जीवन हीरे जैसा बनाना है। सारा दिन सिर्फ खाना पीना, रात को सो जाना, बाप को याद न करना, इससे कोई हीरे जैसा जन्म नहीं मिलेगा।
बाबा कहते शरीर निर्वाह कर्म करते, ग्रस्त व्यवहार में रहते, कमल फूल समान बनना है। समझते हम कौड़ी से हीरे जैसा मनुष्य से देवता बन रहे हैं। मनुष्यों में बहुत अवगुण हैं, देवताओं में गुण होते हैं। तब मनुष्य देवताओं के आगे जाकर अपने अवगुण बताते हैं। आप सर्वगुण संपन्न, हम नीच पापी हैं। अब बाबा कहते अपने से आसुरी अवगुणों को निकाल ईश्वरीय गुण धारण करने हैं। अच्छे से समझेंगे इस बात को। जो भी आसुरी अवगुण है उनको निकालना है, ईश्वरीय गुणों को धारण करना है। बाप तो है निराकार, मनुष्य सृष्टि का बीज रूप, वो सत्य है, चैतन्य है, ज्ञान सागर है। बाप सत्य है, चैतन्य है, ज्ञान सागर है। ये ज्ञान बुद्धि में बैठा हुआ है ना, यह नया ज्ञान, कोई वेद शास्त्रों में ज्ञान नहीं है। अब जो तुम सुनते हो फिर प्रायलोप हो जाएगा। अब तुम जानते हो हम आसुरी अवगुण वाले मनुष्य से दैवी गुण धारण कर बाप द्वारा देवता बन रहे हैं। पापों का बोझा जो सिर पर है वह बाप की याद से हम भस्म करते हैं। जो भी सिर पे पापों का बोझा है बाबा की याद से भस्म करते हैं। भक्ति मार्ग में यही सुनते आए, पानी में स्नान करने से पाप भस्म हो जाएंगे, परंतु पानी से तो पावन नहीं बन सकते। अगर ऐसा होता तो पतित पावन बाप को याद क्यों करते? कुछ भी समझते नहीं। समझदार और बेसमझ ये भी एक नाटक बना हुआ है। अब तुम कितने समझदार बन रहे हो, सारे सृष्टि चक्र को जानते हो। कितने समझदार बने हो, सारे सृष्टि चक्र को जानते हो। हिस्ट्री ज्योग्राफी को जानना ये भी समझ है ना। अगर नहीं जानते तो उनको बेसमझ कहेंगे। अब तुम बच्चे जानते हो, बाबा ने अपना परिचय अपने बच्चों को दिया, मैं आया हूँ तुम्हें हीरे जैसा बनाने। बाबा कहते मैं तुम बच्चों को हीरे जैसा बनाने आया हूँ। ऐसे नहीं कि यहाँ से सुनकर गए, खाया पिया जैसे आगे चलते थे, वो तो कोड़ी जैसी लाइफ थी। देवताओं की हीरे जैसी लाइफ है, वो तो स्वर्ग में सुख भोगते थे। चित्र भी है ना। आगे तुम नहीं जानते थे, हम ही सुखी थे, हम दुखी हुए, हमने चौरासी जन्म कैसे लिए ये नहीं जानते। अब मैं बताता हूँ, अब तुम औरों को समझाने के लायक बने हो। बाप समझदार बनाते, फिर औरों को समझाने देनी चाहिए। बाबा समझदार बनाते, औरों को समझाने देनी चाहिए। ऐसे नहीं घर में जाने से वो पुरानी चाल हो जाए।
अपने को भी समझाना है, परिवर्तन करना है। ऐसे नहीं घर में जाकर पुरानी चाल हो जाए। शिक्षा पाकर फिर औरों को शिक्षा दो। बाप का परिचय देना जाना, देने के लिए जाना पड़ता है। बेहद का बाप सबका एक है, सब धर्म वाले उनको ही पुकारते हैं, हे परम पिता व हे प्रभु। ऐसे कोई नहीं होगा जो परमात्मा को याद नहीं करता होगा। सब धर्म वालों का बाप एक है, एक को सब याद करते हैं। बाप से वर्षा पाने के सब हकदार हैं। वर्षे पर भी समझाना पड़े। बाप कौन सा वर्षा देते हैं? बाबा वर्षा देते हैं मुक्ति और जीवन मुक्ति का। यहाँ सब जीवन बंध में हैं। बाबा आकर सबको रावण के बंधन से छुड़ाते। इस समय कोई भी जीवन मुक्त है नहीं, क्योंकि रावण राज्य है, देह अभिमानी है। देवताएं देही अभिमानी होने से जानते हैं हम आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं, सिर्फ परमात्मा को नहीं जानते। परमात्मा को जाने तो सारे सृष्टि चक्र को जान जाएं। त्रिकालदर्शी सिर्फ तुम हो। ब्राह्मणों को ही बाबा बैठ त्रिकालदर्शी बनाते हैं। ब्राह्मणों को ही बाबा त्रिकालदर्शी बनाते। जब देवताएं भी त्रिकालदर्शी नहीं तो उनकी जो वंशावली आती है उनमें ये ज्ञान नहीं रहता, तो फिर दूसरों में ये ज्ञान कहाँ से आएगा? देने वाला एक ही है। ये सहज राजयोग की नॉलेज और कोई को नहीं मिल सकती। देवी देवता धर्म का शास्त्र भी होना चाहिए। ये सहज राजयोग की नॉलेज और किसी को नहीं हो सकती। देवी देवता धर्म का शास्त्र भी होना चाहिए। तो ड्रामा अनुसार उनको फिर शास्त्र बनाने पड़ते। गीता भागवत आदि सब ऐसे ही फिर बनेंगे, ग्रंथ भी ऐसे बनेंगे। अभी ग्रंथ कितना बड़ा हो गया, नहीं तो इतना छोटा था, हाथ से लिखा हुआ था, फिर वृद्धि को पाया। ये भी ऐसे है। इनका अगर ग्रंथ बैठ बनाओ तो बहुत बड़ा हो जाए, परंतु फिर उनको शॉर्ट किया जाता। पिछाड़ी में बाप दो अक्षर कहते, मन मना भव, मैं तुम्हें सब वेदों शास्त्रों का सार समझाता हूँ। जरूर नाम तो लेना पड़ेगा ना, फलाने शास्त्र में ये ये है। वह कोई धर्म का शास्त्र नहीं, भारत का धर्म एक ही है, बाकी वह किस धर्म के शास्त्र हैं कभी सिद्ध नहीं कर सकते। भारत का शास्त्र है ही एक गीता। गीता सर्वशास्त्र शिरोमणि गाई हुई है। गीता की महिमा तुम एक्यूरेट जानते हो। जिस गीता से बाप आकर भारत को स्वर्ग बनाते हैं, भारत के शास्त्र को मान बहुत मिलता, परंतु गीता का भगवान कौन था उसको ना जाने के कारण झूठा कसम उठाते हैं। अब उनको करेक्ट करो। भगवान ने तो ऐसे नहीं कहा कि मैं सर्वव्यापी हूँ। बच्चों ने प्रश्न पूछा, शिव बाबा जब इधर आते हैं, मुरली चलाते हैं, तो क्या परमधाम में भी हैं?
बाबा कहते इस समय हमें बहुत काम करने पड़ते हैं। बहुत ध्यान से सुनेंगे बाबा की बात। इस संगम समय पर हमें बहुत काम करने होते हैं, बहुत सर्विस चलती है। कितने बच्चों को, भक्तों आदि को भी साक्षात्कार कराता हूँ। इस समय मैं बहुरूपी हूँ। बहुरूपी अक्षर से मनुष्यों ने समझा सब रूप उनके हैं। माया उल्टा लटका देती, फिर बाप सुल्टा बनाते हैं। तुम बच्चे अभी मुक्ति धाम में जाने का पुरुषार्थ कर रहे हो, तुम्हारी बुद्धि है मुक्ति धाम की तरफ। ऐसा कोई मनुष्य पुरुषार्थ करा ना सके जो तुम्हें बाप करा रहे हैं। ऐसा कोई मनुष्य पुरुषार्थ करा ना सके जो तुम्हें बाप करा रहे हैं। अब अपना बुद्धियोग वहाँ लगाओ, जीते जी शरीर को भूलते जाओ। मनुष्य मरते हैं तो कहते स्वर्ग पधारा, फिर भी रोते रहते हैं। बाप के जो सपूत बच्चे होंगे वो बाप के मददगार बनकर सर्विस करेंगे, वह कभी डिसर्विस नहीं करेंगे। अगर कोई डिसर्विस करते हैं तो गोया अपनी करते हैं। बाबा कहते हैं मीठे बच्चे, ये टाइम बहुत वैल्यूएबल है। मीठे बच्चे, ये टाइम बहुत वैल्यूएबल है। भविष्य इक्कीस जन्मों के लिए तुम कमाई करते हो, जानते हो विश्व की बादशाही मिलती है, कितनी भारी कमाई है, तो उसमें लग जाना चाहिए। बाबा को याद करना है। जैसे गवर्नमेंट की सर्विस में आठ घंटा रहते हैं, बाबा कहते हैं मेरे खातिर आठ घंटा दो, रात को सोकर अपना समय बर्बाद मत करो, दिन रात कमाई करनी है। ये तो बड़ी सहज बुद्धि की बात है। ऐसा नहीं कि रात को सोना नहीं है, ठीक समय पर सोना है, ठीक समय पर उठना है। अगर बीच में नींद खुल जाती है तो बाबा को याद करना है, दिन रात याद में लग जाना है, टाइम वेस्ट नहीं करना। मनुष्य जब धंधे पर जाते हैं तो पहले मंदिर के सामने हाथ जोड़कर फिर दुकान पर जाते हैं, लौटते समय फिर भूल जाते हैं, घर याद आ जाता। ये भी अच्छा है, परंतु अर्थ कुछ भी नहीं जानते। तुम बच्चों को कलकत्ते में तो बहुत अच्छी रीति समझाना चाहिए। काली माता का वहाँ बड़ा मान होता है। बंगाली लोगों की रस्म रिवाज अपनी होती है। ब्राह्मणों को मछली जरूर खिलाते हैं। बड़े आदमी अपने तालाब बनाए फिर उसमें मछलियाँ पालते हैं, तो ब्राह्मणों को भी वो खिलाएंगे। अब तुम पक्के वैष्णव बनते हो, प्रैक्टिकल में तुम विष्णु के पुरी में चलते हो। ऐसे नहीं कि वहाँ चार भुजा वाले मनुष्य होंगे, आप विष्णुपुरी में चल रहे हो, ऐसा नहीं कि वहाँ कोई चार भुजाओं वाले मनुष्य होंगे। लक्ष्मी नारायण को विष्णु कहा जाता, दो भुजा उनकी दो उनकी। तुम महालक्ष्मी की पूजा करते हो, वास्तव में विष्णु की करते हो। तुम महालक्ष्मी की पूजा करते हो, ये वास्तव में विष्णु की करते हो, दोनों है ना। परंतु इस समय महिमा माताओं की है, जगदम्बा का गायन है, लक्ष्मी का भी नाम गाया हुआ है।
बाबा आकर माताओं द्वारा सबको सदगति देते हैं। जगतम्बा वही राजराजेश्वरी बनती, माँ की पूजा होती। वास्तव में जगतम्बा तो एक है ना, जैसे शिव का एक लिंग बनाते, वैसे भी छोटे छोटे शालिग्राम भी बनाते। वैसे काली के भी छोटे मंदिर बहुत हैं, वो जैसे माँ की संतान है। अभी तुम्हें अपना बनाते हैं, इसको ही बलि चढ़ना कहा जाता है। बाबा आकर अपना बनाते हैं, इसको ही बलि चढ़ना कहा जाता। तुम बलि चढ़ते हो इस पर, इस ब्रह्मा पर नहीं। आप बलि चढ़ते हो निराकार परमात्मा पर, इस ब्रह्मा पर नहीं। तो बाबा समझाते भी टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, धंधादि भले करो, अगर पैसा काफ़ी है तो खाने के लिए फिर जास्ती माथा क्यों मारते हो। हाँ, शिव बाबा के यज्ञ में देते हो तो जैसे विश्व की सेवा में लगाते हो। जब बाबा के यज्ञ में आप धन सफल करते हो तो जैसे कि विश्व सेवा में लगाते हो। बाबा कहेंगे सेंटर्स बनाओ जहाँ ये बच्चियाँ मनुष्य को देवता बनाने का रास्ता बताएं। ये पढ़ाई कितनी फर्स्ट क्लास है, बहुतों का कल्याण हो जाएगा। बाबा कहते हैं लाख करोड़ कमाओ, परंतु ऐसा काम करो जिससे भारत पावन बने। धन कमाने की मना नहीं, लेकिन वो धन विश्व सेवा में काम आए, भारत को पावन बनाने की सेवा में लगे, एवर हेल्दी बने। तुम भविष्य के लिए भी पूरा वर्षा लेते हो, वहाँ गरीब कोई होते नहीं, वहाँ भी अभी की प्रारब्ध भोगते हो। तो इतनी धारणा करनी चाहिए। तुम्हारा एक एक पैसा हीरे समान है, इससे भारत हीरे जैसा बनता है। बाकी जो बचेगा वो तो ख़त्म हो जाएगा, जो कुछ पैसा बचे इस सेवा में लगाओ। ये बड़े ते बड़ी हॉस्पिटल है। कई गरीब बच्चे कहते हैं हम आठ आना देते, मकान में ईंट लगा दो। जानते हो यहाँ से मनुष्य एवर हेल्दी बनेंगे, यहाँ तो ढेर आएंगे। क्यों ऐसी लगेगी जो कभी नहीं देखी होगी, इतनी बड़ी क्यू लगेगी जो कभी नहीं देखी होगी। कितनी खुशी रहनी चाहिए, हम क्या से क्या बनते हैं। हम शिव बाबा से बेहद का वर्षा लेते हैं। बाबा है निराकार ज्ञान सागर, वो इस रथ में प्रवेश करते हैं। तो बच्चों को बहुत रहमदिल बनना है, अपने पर भी दूसरों पर भी रहम करना है, अपने पर भी रहम दूसरों पर भी रहम। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा शुक्रिया।
धारणा के लिए सार। पहली पॉइंट है, भारत को पावन बनाने की सेवा में अपना तन मन धन सफल करना है। पैसे को हीरा समझ स्वर्ग बनाने की सेवा में लगाना है। पैसे को भी हीरा समझ स्वर्ग बनाने की सेवा में लगाना है, व्यर्थ नहीं गंवाना। भविष्य इक्कीस जन्मों की प्रारब्ध बनाने के लिए दिन रात कमाई जमा करनी है। समय बर्बाद नहीं करना, शरीर को भूलने का पुरुषार्थ करना है। इस पुरानी देह को भूलने का पुरुषार्थ करना है। आज का वरदान, अकाल तख्त सो दिल तख्त नशीन बन, स्वराज्य के नशे में रहने वाले प्रकृति जीत माया जीत भव। अकाल तख्त सो दिल तख्त नशीन बन, स्वराज्य के नशे में रहने वाले प्रकृति जीत माया जीत भव। अकाल तख्त नशीन आत्मा सदा रूहानी नशे में रहती है। जैसे राजा बिना नशे के राज्य नहीं चला सकता, ऐसे आत्मा यदि स्वराज्य के नशे में नहीं तो कर्मेंद्रियों रूपी प्रजा पर राज्य नहीं कर सकती। इसलिए अकाल तख्त नशीन सो दिल तख्त नशीन बनो और इस रूहानी नशे में रहो तो कोई भी विघ्न व समस्या आपके सामने आ नहीं सकती। प्रकृति और माया भी वार नहीं कर सकती। तो तख्त नशीन बनना अर्थात सहज प्रकृति जीत माया जीत बनना। तख्त नशीन बनने का अर्थ क्या है? सहज ही प्रकृति जीत माया जीत बनना। सरल शब्दों में हमें इस समय पहले स्वराज्य के नशे में रहना है, तब ये कर्म इंद्रियां हमारा ऑर्डर मानेंगी। इसी से हम अकाल तख्त नशीन बनेंगे, माया जीत बनेंगे, प्रकृति जीत बनेंगे। स्लोगन है, संकल्पों की सिद्धि प्राप्त करनी है तो आत्मशक्ति की उड़ान भरते रहो। संकल्पों की सिद्धि प्राप्त करनी है तो आत्मशक्ति की उड़ान भरते रहो। आज चलते फिरते दिल से बाबा का शुक्रिया निकलता रहे। बाबा, आपने हमें कौड़ी से हीरे जैसा बना दिया, अवगुणों को निकालना सिखा दिया, याद करना सिखा दिया, जीवन सफल करना सिखा दिया। आपका शुक्रिया। स्वमान रहे, मैं प्रकृति जीत माया जीत आत्मा हूँ, अकाल तख्त नशीन हूँ। एकाग्र हो जाएं। भ्रिकुटी तख्त पर अपने उस अकाल स्वरूप को देखें जो अति सुंदर न्यारा प्यारा रूप है, शक्तियों से भरा हुआ रूप है।
प्रकृति सिंहासन पर मैं अकाल तख्त नशीन आत्मा प्रकृति जीत हूँ, माया जीत हूँ। धीरे धीरे मन बुद्धि को बाबा पर एकाग्र करें। बाबा की शक्तियां फाउंटेन की तरह अपने में आती अनुभव करें। बाबा आपका शुक्रिया, आपने हमें शक्तियां देकर शक्तिशाली बनाया, अवगुणों को निकालना सिखाया, समय सफल करना सिखाया।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त GYANMOTI।
ये एक बहुत संस्कारितापूर्ण वीडियो है, जरूर देखें, कोई भी मिस ना करे।